मोबाइल फ़ोन एक ऐसा उपकरण है जिसका इस्तेमाल करके तमाम लोग आज अपने लिए सफलता की सीढ़ियाँ खोल रहे हैं। वहीं पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके लिए मोबाइल फ़ोन सिर्फ उनका पूरा दिन बर्बाद करने का एक छोटी सी मशीन है। तो यहाँ पर मैं आपसे ये कहना चाहूँगा फ्रेंड्स कि सबसे पहले तो आप ये सोचिए कि आप मोबाइल फ़ोन का प्रयोग कितनी देर करते हैं और किस पर्पज़ के लिए करते हैं। जब मोबाइल फ़ोन आप उठाएँ तो अपना पर्पज़ बिल्कुल स्पष्ट रखें। सोशल मीडिया पर 10 मिनट 15 मिनट से ज़्यादा समय बिल्कुल भी ना दें। ऑल ओवर अगर आप देखेंगे तो सोशल मीडिया आपका पूरे दिन का एक से दो घंटे यूँ खा जाता है कि आपको पता भी नहीं चलता और इसका सीधा सीधा प्रभाव आपके करियर पर पड़ता है। तो अगर आपको करियर को पीक पर ले जाना है, आपको सफलता लेनी है, तो सबसे पहले तो ये डिसाइड करो कि क्या पढ़ने के लिए आप आए हो। सबसे पहले उस काम को पूरा करो। Current affair, daily classes, daily MCQs या फिर न्यूज़। और इसके बाद अगर आपको लगता है कि सोशल मीडिया पर जाना चाहिए तो फिर सोशल मीडिया पर जाओ और ना जाओ तो ज़्यादा बेहतर है। वैसे भी सोशल मीडिया एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर सिर्फ आपको बहुत सारे लोग ऐसे मिल जाते हैं जो आपको भ्रम में डाल देते हैं और आपकी जो मन स्थिति होती है वो पढ़ाई करने से हटकर कुछ और करने की होने लगती है। तो इन चीज़ों से बचें और आपका समय, आपका जो आज का दिन है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। डेली के लिए एक, एक जो टारगेट अपना ज़रूर सेट करें और उसको शाम तक अचीव करने का पूरा प्रयास करें। आपका दिन अच्छा जाएगा, आपकी लाइफ में काफ़ी पॉजिटिव इम्प्रूवमेंट आपको कुछ दिनों के बाद दिखाई देने लगेगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with Gyan Prakash में। और आज 18 मई है। टेट पास बीएड डिग्री धारकों को पात्रता प्रमाण पत्र जारी करने पर रोक बरकरार है। तो हाई कोर्ट ने एनसीटी को 14 जुलाई तक जवाब दाखिल करने के निर्देश दिए हैं और 14 जुलाई तक बीएड वालों का जो सर्टिफिकेट है टेट लेवल वन के लिए, प्राइमरी टीईटी के लिए, उसको जारी करने पर रोक भी लगा दी है। इस पर सुनवाई 16 तारीख को होनी थी, नहीं हो पाई। फिर 17 मई को इस पर सुनवाई हुई थी। हालाँकि पूरी अपडेट मैंने आपको कल दोपहर ही दे दी थी, लेकिन आज के अखबारों में ये खबर पब्लिश हुई है और इसमें कहा गया कि कोर्ट ने मामले में स्थगन आदेश को बढ़ाते हुए एनसीटीई को 14 जुलाई तक जवाब दाखिल करने को कहा है। यह आदेश न्यायमूर्ति सिद्धार्थ ने प्रतीक मिश्रा और चार अन्य की याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया है। और ये कोई फ्रेंड्स, यहाँ पर 12 मई को ही सुनवाई में राजस्थान हाई कोर्ट के फैसले को देखते हुए सरकार से जानकारी देने को कोर्ट ने कहा था। इसके साथ ही यूपी टेट पास करने वाले बीएड डिग्री धारकों को पात्रता प्रमाण पत्र जारी करने पर रोक लगा दी। तो कोर्ट ने सरकार से पूछा था कि राजस्थान हाई कोर्ट के फैसले को देखते हुए एनसीटी ने क्या कोई नया दिशा निर्देश जारी किया है। तो सरकार की ओर से, मतलब एनसीटी की ओर से फिलहाल तो जो नोटिफिकेशन है और जो उत्तर है वो जारी कर दिया गया है। एनसीटीई ने कल अपने अधिवक्ता से ये कहा कि कृपया कोर्ट को अवगत करा दे कि राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा एनसीटीई का 28 जून 2018 का जो नोटिफिकेशन था उसको रद्द किए जाने के बाद एनसीटीई ने कोई नया अपडेटेड नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। तो फिलहाल अब जो इस पर अगली सुनवाई होनी है वो 14 जुलाई को होनी है, यानी कि 14 जुलाई तक यहाँ पर उत्तर प्रदेश में ना तो नई शिक्षक भर्ती आने की कोई उम्मीद है और ना ही यूपी टेट का जो परिणाम है, जो सर्टिफिकेट है, वो जारी किया जाएगा। तो यहाँ पर जो मामला है वो बीएड और बीटीसी के छात्रों का है। बीटीसी के छात्र चाहते हैं कि प्राइमरी में सिर्फ और सिर्फ बीटीसी वाले लिए जाएँ और बीएड वालों को बाहर कर दिया जाए। आगे बढ़ते हैं, अगली खबर पे चलते हैं और अगली खबर है कि एकल पीठ ने भी आवेदन पर रोक नहीं लगाई थी। तो यहाँ पर देखो, सहायक अध्यापकों की ओर से अधिवक्ता अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी और अन्य का कहना था कि याची पहले से सहायक अध्यापक पद पर कार्यरत हैं और उन्होंने उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक पद के लिए आवेदन किया है और अधिक अंक प्राप्त किए हैं, उन्हें अपने पसंद के जिलों में नियुक्ति पाने का अधिकार है। आपको थोड़ा सा और स्पष्ट कर दें कि आपको याद होगा कि सिर्फ बीटीसी के लिए एक भर्ती आई थी जिसमें अड़सठ हज़ार पाँच सौ पद थे और उसमें जितने भी अभ्यर्थी चयनित हुए और कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी थे जो कि दूर के जिलों में चले गए, तो उन्होंने अपनी रैंकिंग को और इम्प्रूव करने के लिए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में पार्टिसिपेट किया था। लेकिन उसी समय एक नियम ये बनाया गया था कि जो लोग पहले से सहायक अध्यापक हैं उनको एनओसी ना मिले, ताकि अधिक से अधिक नए जो बच्चे हैं उनको मौका मिल सके रोजगार पाने के लिए। लेकिन ये मामला कोर्ट में गया था और कोर्ट ने यह कहा कि कोई भी अगर सहायक अध्यापक पहले से है और निकट का जिला पाना चाहता है, अपनी रैंकिंग को और इम्प्रूव करना चाहता है, तो वो कर सकता है। तो यहाँ पर इलाहाबाद हाईकोर्ट में दाखिल याचिका पर एकल पीठ का कहना था कि पहले से सहायक अध्यापक पद पर काम कर रहे अभ्यर्थियों को दोबारा उसी पद के लिए आवेदन करने पर कोई रोक नहीं है। याचियों के अधिक अंक लाने से वे पसंद के जिलों में नियुक्ति पा सकेंगे। तो कोर्ट ने राज्य सरकार के उस तर्क को नहीं माना जिसमें कहा गया था कि सहायक अध्यापकों के पास अंतर जिला स्थानांतरण का विकल्प मौजूद है और उनके दोबारा उसी पद के लिए आवेदन करने से शिक्षकों के सभी पद भरे जाने की सरकार की मंशा प्रभावित होगी और शिक्षा के अधिकार अधिनियम का उद्देश्य विफल होगा। इस फैसले के खिलाफ दाखिल अपील पर राज्य सरकार की ओर से कहा गया कि एकल पीठ ने राज्य सरकार के तर्कों पर ध्यान नहीं दिया है और सरकार को अपने कर्मचारियों को दोबारा उसी पद पर चयनित होने से रोकने का अधिकार है। चयन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब उसमें हस्तक्षेप से प्रक्रिया प्रभावित होगी। तो यहाँ पर पुनः उसी पद पर आवेदन से नहीं रोक सकती सरकार, तो ये बात कही गई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण आदेश में कहा है कि पहले से सहायक अध्यापक पद पर कार्य कर रहे अभ्यर्थियों को दोबारा उसी पद पर आवेदन करने और चयनित होने का अधिकार है। ऐसा करके अभ्यर्थी अपने अंक बढ़ा सकते हैं और अपने पसंद के जिले में नियुक्ति पा सकते हैं।
तो ये खबर उनके लिए जो लोग पहले से शिक्षक हैं और जो लोग दोबारा से फिर से शिक्षक भर्ती में शामिल होकर अपने रैंक को इम्प्रूव करके अपने पसंद का ज़िला पाना चाहते हैं, ये जो डिसीजन है ये ऐसे शिक्षकों के लिए है, ऐसा आप कह सकते हैं। और बीएड प्रवेश परीक्षा में आवेदन का टूटा तीन वर्षों का रिकॉर्ड। कुल मिला के देखा जाए तो आवेदन करने के लिए दो लास्ट डेट लगाई गई थी। पंद्रह मई तक लास्ट डेट थी जब आपसे लेट पेमेंट नहीं लिया जाएगा, और पंद्रह से लेकर बीस मई तक अगर जो लोग छूट रहे हैं तो वो लोग पाँच सौ रुपये लगभग लेट पेमेंट लगाकर आवेदन कर सकते हैं बीएड के लिए। इस बार बीएड की जो प्रवेश परीक्षा होगी वो रुहेलखंड विश्वविद्यालय करवाएगा। अठारह अप्रैल से शुरू हुए थे ऑनलाइन आवेदन और अब तक छः लाख चालीस हज़ार अभ्यर्थी जो है वो फॉर्म भर चुके हैं। तो एक बहुत बड़ी संख्या है। 2020 में उनसठ हज़ार की, सॉरी, पाँच लाख इक्यानवे हज़ार के आसपास अभ्यर्थी जो थे वो उन्होंने आवेदन किया था। इस बार ये आंकड़ा जो है वो छः लाख चालीस हज़ार तक पहुँच चुका है। तीन दिन अभी शेष हैं और तीन तीन दिनों में निश्चित रूप से आंकड़े का बढ़ना तय है। तो रुहेलखंड विश्वविद्यालय इस समय बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन ले रहा है और ये जो ऑनलाइन आवेदन है इसमें लेट पेमेंट के साथ यानी कि विलंब शुल्क के साथ जो अभ्यर्थी चाहें अभी भी 20 मई तक आवेदन कर सकते हैं। 16 से 20 मई ये तिथि लेट पेमेंट के साथ आवेदन करने वालों के लिए रखी गई है। और इस बार जो फीस थी वो पिछली बार की अपेक्षा कम रखी गई थी। हालांकि लेट पेमेंट के साथ भी जो फीस है वो पिछले साल के लगभग बराबर ही है। तो अभी भी आवेदन करने वालों की जो संख्या है वो बढ़नी तय मानी जा रही है। और फ्रेंड्स, इंटरव्यू में अंक निर्धारण की प्रक्रिया पर उठे सवाल, तो मामला यहाँ पर यूपीपीएससी का है। यूपीपीएससी में जो इंटरव्यू में अंक आते हैं उसमें एक तरीके से जो अध्यक्ष होते हैं वही इंटरव्यू के अंकों का निर्धारण करते हैं। हालांकि कमेटी में तो लगभग पाँच छः लोग बैठते हैं, लेकिन ऑल ओवर जो राइट होता है कि कितने अंक दिए जाएं ये अध्यक्ष का होता है। हालांकि 21 जुलाई 2017 को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के संदर्भ में तत्कालीन मुख्य सचिव की अध्यक्षता में जो बैठक हुई थी उसमें सचिव ने बताया था कि आयोग के निर्णय के अनुसार सभी प्रकार के साक्षात्कारों में साक्षात्कार परिषद के अध्यक्ष के साथ दूसरे सदस्य और विषय विशेषज्ञ प्राविधिक परामर्शदाताओं को भी अंक प्रदान करने का अधिकार होगा। सभी लोगों को अलग अलग अंक देंगे, इसके बाद जिसका जो एवरेज होगा वही अंक अभ्यर्थी को दिया जाएगा। लेकिन ये व्यवस्था अभी तक लागू नहीं हो सकी है। तो यहाँ पर जो अभ्यर्थी हैं वो चाहते हैं कि ये व्यवस्था अतिशीघ्र लागू की जाए। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की पूरी जानकारी और अधिक अपडेट पाने के लिए नोटिफिकेशंस, पीडीएफ, क्विज आदि के लिए आप चाहें तो Telegram channel study with Gyan Prakash को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि यहाँ पर सारी सूचनाएँ आपको समय से प्रेषित कर दी जाती हैं।
तो दोस्तों, आज के सेशन में बस इतना ही। अगर इस सेशन आपको अच्छा लगा है तो please do like and share. और अगर आप study with Gyan Prakash के खबरी ऑडियो प्लेटफॉर्म से जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में दिया गया है। उस पर आप हमें खबरी ऐप पर फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको डेली करंट अफेयर, लेखपाल भर्ती से संबंधित तैयारियां और इतिहास के प्रश्न, तमाम जानकारियां आपको प्रतिदिन शेयर की जाती हैं। उसको आप सुन सकते हैं, अपनी परीक्षा की तैयारी और बेहतर तरीके से आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन में बस इतना ही। Thank you so much, have a great day. जय हिंद।